हलो दूस्तों वेलकम तो मैं चैनल दूस्तों आज हम बात करेंगे होट फ्लेश के बारे में होट प्रेश किया हैँ जब हमारा मैं लीडीज का एक समय आता है तो मैंटोबोज होता है और पहले किसमें पहले है नस 40-45 जाया था पर आज गोगब होता है तो कहीं लीडीज को समझ में ही नहीं, रहोखे हो हैं होट फ्लेश इस क्या है है होट फ्लेशिस हम को शरीर में लीड सेशन फील होता है और गुसा गुसा जादा आरणा, frustration, irritation, mood swing, mouth dryness, तल्वों में जलन, पैरों में जलन, और शरीर में ऐसे लगना जैसे घर्मी आख लग रही है, गबराट, पल्पिटेशन, पुरी शरीर में घर्मी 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 लगती है, तो दोस्तों जब घर्मी आती है तो और परिशान हो जाते हैं, तो ज्यादा से पानी पीना जीए, तो दोस्ते, नमबर वन टिप है, मैं आपको घर की नेचुल टिप दोंगी, जिससे आपके होट फ्रेश दूर हो जाए, काफी रहत में, नमबर वन टिप है दोस्तों, लोकी का जूस आप पी सकते होस में, लोकी का जूस ठंडा होता है, और जिन लोगो ले सकते हो, जिसके आप ये सोफ का शर्बत पी सकते हो, या खाने के बाद तोड़ी सोफ खा सकते हो, सोफ मुलेटी खा सकते हो, कुछ इतना हो सकते, ज्यादा थड़ी चीजे कंजूम करनी है, तो गरम चीजों से धूर है चीज, जिससे पेश एगजांपल बैंगन, जैक बहुत गरम उससे भी दूर रहना है घरम चीजरों से जादे से जाद आपको दूर रहना है और दूसरा अपनी तक्मर्या जिसको हम specially फलूदे में डिला जाता है एक ornaments सीड पड़ा हूऊ है। इसको जब हम पानी में डालते हैं तो फूलता है और यह सपेशिली फलुदा में पड़ता है। जब हम खाते हैं जो फलूदा सबजा सीट्स भी बोला जाता। इसका दूसरा राम है सबजा सीट्स इसको आप को थर्टी मिन biz 30 मिनट्स शोड reproductive बीगोना है। वह आप कտसी में भी rez Karma कर सकते हैं। निसी भी शाबत में आप लेकां, मैंने आपको लेना है एक दिन में घर लेड़ी को 1 टीबल स्पून आपको बीगोना है एनिटायम आप लेज बीर सकते हो ज्बादा से ज्दा हम लोग स्मूदिस में ड़ा हुआ अधिस》 फालू दे में स्मूदिस में डल है इसके तासिर बहुत ठंडी होती है जो हमारे लिए बहुत अच्छा और दूसरा आता है चुना चुना मैंने वीडियो भी बनाया हुआ चुने के लिए और चुना जब डॉक्टर्स हमको बोलते हैं कि आपके शरीम में कैल्शियम की कमी है एक एज होता है मैंडूपर्स के समय करणे हैं जब बहुत ज़्यादा हमारे शरीम में बोन्स और जॉइंस की प्रॉब्लम हो जाती है तो कैल्शियम की लैक ऑफ कैल्शियम होता है तो डॉक्टर्स हमें डैरी प्रोड़क्स खाने के लिए ज़्यादा से ज्यादा बोलते हैं लेकिन हम लीडीज को उस टेरी प्रोड़क्स इनफ नहीं है हमको उसके साथ साथ हमको केशियम सप्लीमेंट्स भी दिया जाता है मैं आज आपको बताऊंगी केशियम सप्लीमेंट्स के बदले क्यों नहीं हम घर की नेच्छल चीज लेकि हम अपने देते हूं कि जिन लोगों को हॉट फ्लेश उनको चूना कैसे लेना है चूना आपको लेना है एक गयों के दाने के बराबर आपको लेना है लेकिन बहुत मसल मसल के लेना है और डीटेल में आप वीडियो देख लीजेगा तो अब आपको जब आप लेले हॉट फ्लेश इस जादा से जादा अपने आपको ज़ल्दी ठीक करना चाते है अपर अर्ली मॉर्निंग को जो बहुत अच्छा है और चुने की चूना हम हमारे होट फ्रेश इसको भी ठीक करता है, ठंडग देता है चूने चूना लेले से हमारे बोन और जॉइंस उनको बहुत ताकत मिलती हैं पेन है कमर का दर्द है स्पॉंडिलाइस प्रॉब्लम से सब चीजों से राहत देता है एक चुना एक लिए कि उससे काफी हमारी बिमारिया ठीक होती है चुने के तो अनेक फायदे है बहुत सब फायदे है अगर जो भी बच्चे को चुना देते हैं तो बच्चे के लिए भी उसकी ब्रोथ बहुत अच्छी होती है उनकी दिमाग बहुत तेज होता है और डीटेल में आप देखना चाते तो आप मेरा वीडियो देख सकते हो चुना फुल ऑफ कैल्शियम है जिनको फिल आपको अगर आप चुना लेते हो तो आपको कैल्शियम सप्लिमेंस लेने की ज पानी ज्यादा से ज्यादा पीना चाहिए जिससे होट फ्लेशियम नहों तो जब पानी बहुत एक अम्रुद भगवान ने बनाए है उप पानी ज्यादा से ज्यादा लेना और मटके वाला पानी लो तो आपको मटका फुल ऑफ कैल्शियम है आपको वह भी ठीक है वह आप ले सकते हो सामें कहना चाहूंगी की लीडीज को अपना हमेशना ठंडी चीजें लेनी है जी लोगों को फॉटफलेश होते हैं उनको भगवान ने बहुत अच्छी धर्दी पेचीज बनाए गर्मी में कितने अच्छी अच्छी फाल आते हैं गर्मी के हिसाब से जो हमारा वाटर मेलन है तर्बूजा वो हमको कितनी घर्मी से राहत देता है वो हमको लेना चाहिए मस्क मेलन है बेल का फ्रूट है मस्क मेलन खर्बूजा है और खर्बूजे वो भी बहुत ठंडग देता है तो मैं यह कहना चाहूंगी कि उसके बीज भी हमारे लिए बहुत वीडियो बनाई हुई है, healthy snack for kids, आप वो भी देख सकते हो, मैं description box में डाल दूँगी, और ये must melon खाने में तो ठंडा है, लेकिन उसके बीच भी और उसके बीच भी बहुत फाइदा देते है, जो बच्चों के ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा है, ज्यादा से ज्यादा ओरे ज्यादा खाईे, थंडेज अध्स ल영गों दोस्ता मुश्ण, अन दूस्ता में बताऊंगी, कि आप गुलकन भी खाशके खते हो, आप पाँ से लेते दो शुगर ज्यादा होता है, तो आप जिन लोगों के शेहरों में अचिछी से दोप है वह खुद भी बना सकते है, इस कर आफ शुगर की तरह करके आप गुलाब की फूल और ये मिश्री डालकर रख सकते हो लेकिन दागे वाली मिश्री बढ़ी लेनी है वो जो चुटी-चूटी मिश्री आती हो शुगर का ही काम करती है अब मेरा când के बारे बहुत वीडियो बनाई हुई है और दोस्तों मिश्री हमेशा को दागी वाली लेनी, वही बेस्ट है कहई रोज अगर हम गर्मी शरीर से गर्मी को ठ्वाना चाहते तो हम दूसरा टीप ये भी है आप एना, घर पर, गुलाब की फूल, उनको Grow कीजिये आप Wool गर पर ले सकते हो गुलाब की 5 पंभूडिया आप रोज ऐसी खा सकते हो प्लीज बभार का मत लेजिए कि बाहर हर चीश में आज करщее क्यमिकल डालते हैं बाहर Πलांच में भी वोग कैमीकल डालते हैं तो मैं यही एड़वाइस करना चाहूंगे, अगर आपको गुलाब का फूल खाना है, तो आपको घर पर ग्रो करके वो खा सकते हो आप, तो रोज आपको पांच पंखुडियां खानी है, उससे भी हमाई शरी से गर्मी मिठते है, ज्यादा से ज्यादा डैरी प्रोड़क्स आप यूज कर सकते हो, और तोफू तो बैस्टेज सोया प्रोड़क्स जैसे तोफू आप ले सकते हो, उसका तोफू का दई भी भना सकते हो, आप सबसे बैस्टेज दोस्तों हमको हमाई लाइफ को लाइफ स्टैल मोडिफिकेशन करना है, एक्जाम्पल आपको ज़रूर वाकिंग करो, प्रानायम करो, ब्रीफिंग एक्सराइज, योगा, मेडिटेशन और सबसे आपको तो यह सब आप कर पाओ, तो बहुत अच्छा है, लिकिंग मैं दो प्रानायम आपको बताना चाहूंगी, इस होट फ्लेश को आपको ठीक करेगा, जैसे शीतकारी और शीतल सबसे बेस्ट दो प्रानायम आपको करिए, वो बहुत आपको बहुत इंस्टन रिलिफ देगा, शीतली प्रानायम, शीतली प्रानायम और शीतकारी प्रानायम, आप इन दोनों को कीजी, आपको इंस्टन रिजल्ट मिलेगा, जिन शेरों में बहुत घर्मी है, किसी से सहन तो आप कहीं पर भी हो आप ये कर सकते हो आपको बहुत ज्यादा राहत मिलेगी और ज्यादा से ज्यादा आपको पानी पीना है दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक को सब्सक्राइब कीजिएगा